अमूमन विपक्ष पर यह आरोप लगते हैं कि वो संसद चलने नहीं देता और हंगामा करता है, लेकिन बजट सत्र के दूसरे हिस्से में सत्ता पक्ष की तरफ से जमकर हंगामा होता नजर आया और इसकी वजह थी Congress नेता राहुल गांधी का विदेश में दिया गया बयान। एक तरफ बीजेपी नेता इस पर राहुल गांधी की तरफ से माफी मांगने की मांग पर अड़े हैं, तो दूसरी तरफ Congress उल्टा PM मोदी से अपने पुराने बयानों को लेकर माफी मांगने की मांग कर रही थी। दो हज़ार उन्नीस के आम चुनाव में राहुल को शिकस्त देने वाली केंद्रीय मंत्री Smriti Irani ने कहा, PM मोदी पर हमला करते करते राहुल अब भारत पर भी हमला करने लगे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर राहुल गांधी की जो नफरत थी वो नफरत देश के खिलाफ होने लगी है। उन्होंने एक ऐसे देश का दौरा करके विदेशी ताकतों को उकसाया है जिसका इतिहास भारत को गुलाम बनाने का रहा। भारत के लोकतांत्रिक प्रणाली पर हमला करते हुए उन्हें इस बात की चिंता ज्यादा थी कि आखिर क्यों नहीं कोई विदेशी ताकत भारत पर हमला कर रही है। स्मृति ने आगे कहा, मैं राहुल गांधी से पूछना चाहती हूँ कि आपने विदेश में कहा कि आपको भारत में किसी भी यूनिवर्सिटी में बोलने की इजाजत नहीं है। अगर ऐसा है तो दो हज़ार सोलह में जब भारत तेरे टुकड़े होंगे वाले नारे लगाए गए तो आपने उसका समर्थन किया था, क्या था वो? केंद्रीय मंत्री ने आरोप लगाया कि राहुल गांधी ने विदेशी धरती पर भारत को बदनाम किया। उन्होंने कहा, राहुल गांधी ने चुनाव आयोग और सुप्रीम कोर्ट जैसी संस्थाओं का अपमान किया है। क्या वो भारत के लोकतंत्र का अपमान कर रहे हैं? क्या वो सदन के चेयरमैन का अपमान कर रहे हैं? आज भारत राहुल गांधी से माफी की मांग कर रहा है। हालांकि Congress राहुल गांधी से माफी की मांग पर भड़क गई। Congress अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने कहा, मैं राहुल गांधी से माफी की मांग करने वाले लोगों से एक सवाल पूछना चाहता हूं। PM मोदी पांच से छह देश गए, हमारे देश के लोगों को अपमानित किया। उन्होंने कहा कि भारत में जन्म लेना एक पाप है, बोलने के अधिकार को कमजोर किया जा रहा है, सच बोलने वाले लोगों को जेल भेजा जा रहा है। क्या ये लोकतंत्र को खत्म करना नहीं है? इसलिए माफी का सवाल ही नहीं उठता। हम उन्हें यही कहना चाहेंगे कि आपने कई देशों का दौरा किया और हमारी सभ्यता और हमारे लोगों का अपमान किया। राहुल गांधी ने तो सिर्फ लोकतंत्र को लेकर बात की है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News twenty four.